जो पुटाएंगे 6 करी पेटिगूर की कटिंग सबसे पहले हाइट लेंगे, हाइट इसकी 38 इंच, वेश्ट इसकी 40 इंच 38 है, हमने रखा है 40 इंच, टू इंच एश्ट्रा फोल्टिंग के लिए अभी जो यह बचा हुआ क्लॉत है, इसमें से 4.5 इंच का निकालेंगे यह डवल फोल्ड है और डवल फोल्ड ही है, यह 4 फोल्ड हुआ है अब हमको दिहान रखना है, यह खुला इसे की तरप से, यह 4 पीस का ओपन ही है, यह आँ से हम 7 इंच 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 और यह 5 इंच रखेंगे रखेंगे यह और छिए फोल्ड ही और अज़ी से श्कौने मी पॉरसी पॉल्ड प कर दोना है, यह 1-7 इंच का ओपना है यह पाइच इंच का ओपन आई और एक λέण की चेनकिए अब अब हुआ च खुआ के काटिंग करेंगे अब यह को बंधिश्जा है तक हम बमखनेन के भीच में पट करेंगे और यह कह एक बंधिश्जा है जिस भीच में बमखनेन के कट करेंगे कटेंगे बाद यह नीचे आएगा और जो कली का यह 5 इंच का यह इस तरह से उपर जाएगा यह 6 कली पेट को बाट कटेंगे जैसे की यह कमर है यह कमर में हम जो बड़ा है इसमें इसमें 5 इंच की पॉइंट देंगे उस प्लेट के लिए कमर से लेके नीचे तक फाई इंच पॉब में देलें झाइए और दूसरे इसमें पॉण ऒलेए इसमें आएगा इसमें फिटिंग तो जहां किरी करेंगे तो जाय के स्थिए कि उभर में जेल से करें के लेकर शुआं लेके इस तरह से लगाएंगे कि व्हर्कष है कि अबिसेशाट करना चाहिए नीचे इस्टार्ट नहिं कर सकते हैं तो करिक्ट नहीं आएगा अब ज्या थिर टीन kitty से थे हो गाई आप कमर का है तो उपार से स्टार्ट करें तो अब एक साइड की कली लगा दिया है अब इस दूसरी साइड की कली अगाएंगे यह किनारी वाली कली है और यह क्रॉस कटिंग वाली है ऐसे करके इसमें अटेच करें यह थीन कली कम्प्लीट हो गए यह फ़र्स्ट कली सेगंद कली अब इसम हम बेक साइड कली जोइंट करेंगे कि पढ़ें आए आए यह पीछे की भाकी करें है और यह आगे की भाकी करा है। प्लाइट करें है। अब यहां से जोइंट करेंगे। जोइंट कर ली है। अबी का फूल करेंगे तो 4-5 तब तब सेम हम दूसरी साइट करेंगे अब ये बीच का कली है अब इसमें दो प्लेट आ लेंगे निसान लगाया 5 इंच तक ये पीछे का हिस्सा है इसमें भी बीच वाले कली में दो प्लेट आ रहेंगे अब इसमें दो पीछे को प्लेट डाली है और ऐसे दो आगे प्लेट डाली है बीच वाले सेंटर हमने ये तीन इंच की पट्टी कट की थी नेफा के लिए अब यहां से स्टार्ट करेंगे अब इसको ऐसे फोल्ड करेंगे पूल्ड करने के बार इस तरह से लगाएंगे नेफा में हमें यहां पर दो सिलाई जालते हैं कि तो डाल लिया है एक ओटा लगाएंगे अब यह साइड ओपन है अब इसको स्टीचिंग करेंगे जाएंगे पेडिकोड अब इस टीचिंग कंप्ली हो गया है पहले हमने कली जोड़ी यह साइंटर का कली है उसके बाद प्लेत दाली उसके बाद एक पालगा है अभी ज़ट डावन में कपड़ा एस्ट्रा है उसको कटिंग करेंगे उसके बाद इसको फोल्ट जाएंगे यह 40 का साइज है हमको 38 इंच लेना है तो यहां से हम यह 2 इंचे इसको फोल्ट करेंगे आप चाहता है इसमें प्रिल लगा सकते हैं अभी जो एश्टा कपड़ा है 2 इंच अभी इसको इपॉइंट दीया है यहां से ऐसे इसको फोल्ट करेंगे इसको हाफ इंच ऐसे फोल्ट करेंगे दोस्तों मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंदाया होगा वीडियो को सेर करें लाइक करें चैनल सबस्क्राइब करें थैंक्यू झाल